हेलो डियर, वेलकम बैक टू माई चैनल, बच्चो क्लास सेविंथ की एक्सरसाइज करेंगे, क्लास सेविंथ लेसन फॉर्टीन, फ्लोरेंस नाइट इंगल, ओके बच्चो, तो क्वेश्चन नमबर ए है, मतलब यह, फ्लोरेंस को उसका नाम कैसे मिला, तो अंसर है, फ्लोरेंस गौट हर नाम फ्रॉम दा सिटी फ्लोरेंस इन इटली, वेर सी वाज वॉर्न, फ्लोरेंस को उसका नाम इटली के सहर फ्लोरेंस से मिला, जहां उसका जन्म हुआ था, Q.B. How did Florence want to become? Florence क्या वनना चायती थी? To answer, Florence wanted to become a nurse. Florence एक nurse वनना चायती थी Q.C. Why did not young ladies from good families become nurses in those days? उन दिनों अच्छे परिवारों की युवतियां या लड़कियां नर्स क्यों नहीं बनती थी? तो इसका answer है Nurses were paid very little money and they got little respect in society. Therefore, young ladies from good families did not become nurses in those days, in those times. मतलब यह नर्सों को बहुत कम पैसे दिये जाते थे और उन्हें समाज में बहुत कम सम्मान मिलता था. इसलिए उस जमाने में अच्छे परिवारों की लड़कियां अनर्स नहीं बनती थी. Question number D What did Florence do to improve the condition of the hospital at Centauri या संतारी? संतारी के अस्पताल की हालत सुदारने के लिए Florence ने क्या किया? तो आंसर है और कपड़े खरीदे सीट यानी की चादर Bed Seat Question number E Why is Florence Nightingale known as the lady with the lamp? Florence Nightingale को the lady with the lamp क्यों कहा जाता था? तो आंसर है इसका In the hospital in Centauri Florence would go from bed to bed carrying a lamp at night This is how she got the name the lady with the lamp मतलब ये संतारी के अस्पताल में Florence रात में एक दीपक लेकर एक बैड से दूसरे बैड पर जाती थी मतलब ये लेंप लेकर इस रूम से दूसरे रूम यानि की पेसेंट्स को देखने के लिए जाती थी इसी से उसे The lady with the lamp का नाम दिया True, False Question answer हो गए True, False Right, True or False For a given statement For the given statement तो आप अपनी बुक में देखो A number Florence was born in a poor family तो ये गलत है तो ये फाल्स हो गया, ठीक है Florence गरीब परिवार में पैदा नहीं हुई थी ठीक है एक अच्छे परिवार में हुई थी वो तो ये गलत हो गया Second number She wanted to become a nurse तो ये सही है वह एक nurse बनना चाहती थी ये एक सही है C number She grew up in Italy वह इटली में बड़ी हुई गलत इटली में बड़ी नहीं हुई आंगे बताऊंगा कहां बड़ी हुई D number She worked very hard to improve the condition of the hospital तो ये true है E number She became the superintendent of the organization care of the sick तो ये true है ठीक है ये true है इसको देखके आप अपनी बुक में भर लेना नेक्स्ट है Study the table Now write few sentences about Florence Nightingale's life Write them in order in which they happened तो ये आपको लिखने है आप अपनी बुक में देखना दिया है चार्ट उसमें से sentence बनाने है तो E number बनाया है Florence was born in Italy Italy में पैदा तो हुई है और B number Florence grew up in England Florence England में बड़ी हुई है यानि कि पालन पोसन उनका England में हुआ है ठीक है वाँ बड़ी हुई है C number Florence learnt about nursing in Germany D number Florence served the soldiers in the war in Turkey या Turkey ठीक है तो यह सेंटेंस बनाया है E number Florence died in London Florence लंदन में मर गई थी ठीक है तो यह सेंटेंस अब अपनी बुक में बढ़ लेना इसको देखके नेक्स्ट है बड़ पावर बड़ पावर में पुछा है Column A gifts you names of some countries write a word for the citizen belonging to each country in Column B One has been done for you जैसे कि अमेर्का तो अमेर्कन जैसे अपने भारत में कोई आता है अमेर्का का कोई निवासी या कोई आदमी तो उसको क्या बोलेंगे ये अमेर्कन है यानि कि अमेर्का का रहने वाला है ऐसे ही पूछा है तो आपको ये सब बनाने है तो अब अपनी बुक में इसकी देखके भर लेना तो चाइना क्या बोलेंगे चाइनीज इंगलेंड को क्या बोलेंगे इंग्लिस या इंग्लिस मैन या बो मैन ठीक है फ्रांस को क्या बोलेंगे फ्रेंच जर्मन क्या बोलेंगे जर्मन इंडिया क्या बोलेंगे इंडियन ठीक है तो यह देखके आपनी बुक में पर लेना नेक्स्ट है Language Practice Language Practice पुछा है We join together words or sentences with and or what Conjunction and or what को आपको जोड़ना है एक sentence दिये है तो वो and or what से जोड़ना है ठीक है तो इसकी देख के आप अपनी बुक में भर लेना Example Ram and Sam are two withers तो end से जोड़ दिया Ram and Sam Ram is a tall, thin and clever boy What his brother Sam is short, fat and dull ठीक है तो end और what से जोड़ना है तो यह paragraph दिया है Now complete the following paragraph of with and or what ठीक है, and or what से जोड़ना है तो देखिए इसकी देख के आपनी बुक में बढ़ लेना Sunita and Sakshi both like to play Sunita likes to go to school फिर what फिर what बट जोड़ देंगे Sakshi does not like school at all Sunita keeps her room neat end लगा देंगे Tiddy what लगा देंगे Sakshi keeps her room dirty तो यह आप अपनी बुक में भर लेना देख के पहले आप इसको पढ़ लो ठीक है फिर आप sentence बनाना We use somebody to refer to a person who is not non or we do not want to mention my name Somebody का यूज कहा करते हैं हम somebody का प्रियोग किसी ऐसे व्यक्ति के लिए करते हैं जिसे हम नहीं जानते हैं या हम नाम से उलेख नहीं करना चाहते हैं Nobody We use nobody in positive sentences हम सकारात्मक बाक्यों में nobody का प्रियोग करते हैं Third, we use anybody in negative sentences or questions हम नकारात्मक बाक्यों या प्रस्णों में anybody का प्रियोग करते हैं ठीक है अब sentence बनाते हैं Now make sentences with somebody, nobody and anybody using the table below तो यह sentence बनाए हैं आप अपनी बुक में भर लेना इसको देखके ठीक है A number There is somebody at the entrance तो आपकी बुक में एक टेविल दी गई है language practice में तो वहां पे आप इसको देखके sentence बना लेना ठीक है There is somebody at the entrance V number There is somebody on the terrace C number There is somebody in the garden D number D number There is somebody near the door E number There is nobody at the entrance F number There is nobody in the class G number There is nobody on the terrace H number There is nobody in the garden D number In c There is nobody on the terrace D number There is nobody in the garden and there is not anybody near the door तो यह sentence बनाई थे हमने आप अपनी इसकी देख के बुक में भर लेना next है activity बच्चो activity आपको ही करनी है आपने श्कूल में मेडम से activity करवाना है ओके बच्चो बच्चो आपकी exercise फिनेश हुई वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ओके बच्चो थेंक यू